DSSSB Sarkari शिक्षक भर्ती का इंतजार कर रहे, तैयारी कर रहे कैंडिडेट्स के लिए आखिरकार बड़ी खुशखबरी आनी शुरू हो गई है। हाँ जी दोस्तों, लंबा इंतजार आखिरकार अब समाप्त होने जा रहा है। बड़ी TGT teachers की recruitment हमें 2021 में देखने को मिली थी और पिछले साल से ये उम्मीद थी कि नवंबर दिसंबर में आ जाएगी, वो तब भी नहीं आई। इस साल भी जनवरी में recruitment के इंतजार था, वो तब भी नहीं आई। पर तो एक एफिडेविट दिया गया था डायरेक्टरेट ऑफ एजुकेशन दिल्ली ने जो दिया था हाई कोर्ट में, दिल्ली हाई कोर्ट में, तो उसके माध्यम से हमें पता चला कि 29 तारीख को DSSSB के पास रिक्विजिशन भेजा गया है, पदों की डिटेल भेजी गई है। वो मैंने कल आपके साथ शेयर किया था, पहले उसको देखेंगे, उसके बाद आगे जो बड़ी अपडेट आ रही है कि 5/5/2023 से क्या आप इनके पदों के लिए ऑनलाइन आवेदन कर पाएंगे। सबसे पहले तो आप दोबारा से यही अपडेट देखिए, जो वैकेंसियां भेजी जा चुकी हैं DSSSB को और DSSSB ने उनके लिए recruitment नहीं निकाली है। पहले तो म्यूजिक टीचर की 39 वैकेंसियां भेजी गई हैं, ये 39 post yet to be advertised, इनका एडवर्टाइजमेंट आना है। इसी के तरह से असिस्टेंट टीचर प्राइमरी की वैकेंसियां भेजी गई हैं, 206 वैकेंसी 12/11/2021 को requisition send to DSSSB for 206 post yet to be advertise, तो इनका विज्ञापन भी जारी होना है। एनटीटी की 4 वैकेंसियां भेजी गई थी, इनका विज्ञापन 14/10/2022 को जारी हो चुका है। इसके इसी तरह से स्पेशल एजुकेशन टीचर की 364 वैकेंसियां पहले भेजी गई थी, उनकी recruitment निकाली जा चुकी है, अब 581 और भेजी गई हैं, इनके लिए भी recruitment जल्द ही हमें देखने को मिलेगी। इसके बाद ये देखिए 616 वैकेंसियां तो 22/11/2021 को भेजी गई थी DSSSB के पास और 4168 वैकेंसियां 29 मार्च 2023 को भेजी गई हैं DSSSB के पास। कुल 4784 वैकेंसियां हैं TGT teachers की जिनकी recruitment DSSSB को निकालनी है। इसी तरह से PGT और ईवीजीसी की भी काफ़ी सारी वैकेंसी अभी पेंडिंग में है जिनकी recruitment DSSSB को निकालनी है। तो ये अपडेट मैंने कल भी आपको प्रोवाइड कराई थी, अब मैं एक अपडेट आपको और प्रोवाइड करा रहा हूँ। ये देखिए, एक मेरे पास पीडीएफ और आया है। इस पीडीएफ की सत्यता शायद मैं श्योर नहीं हूँ ज़्यादा, हो सकता है ये जेन्युइन हो, मैं ये नहीं कहता जेन्युइन नहीं है, पर अगर हम इस एफिडेविट को देखें तो इस एफिडेविट के साथ अगर हम इसे मिला के चलते हैं तो ये सही लग रहा है। तो इसमें ये है, टाइम लिमिट दी गई है DSSSB और यूपीएससी को रिक्वेजिशन भेजने की 5/4/2023, जो कि जा चुकी है, आज 14/4/2023 है, तो ये भेजी जा चुकी है। सभी डिपार्टमेंट एस्टेब्लिशमेंट जो है GNCTD की, उन्हें ये वैकेंसियां भेजनी थी, तो हो सकता है ये भेज दी गई हो। इनमें से 29 तारीख को भेजी गई हैं, ये मैंने अभी आपको दिखाई थी। एफिडेविट जो दिया गया है उसमें 29/3/2023 को ये देखिए वैकेंसियां भेजी गई हैं। तो इसके बाद रिक्विजिशन भेजने के बाद 30 दिन के अंदर अंदर DSSSB या फिर यूपीएससी को विज्ञापन निकालना है। तो जो तिथि है 5/5/2023, तो 5/5/2023 तक विज्ञापन निकाल लिया जाएगा।
और विज्ञापन निकालने के बाद ऑनलाइन आवेदन की प्रक्रिया शुरू होगी और ऑनलाइन आवेदन की प्रक्रिया समाप्त होने के 30 दिन के अंदर अंदर एग्जाम भी कंडक्ट करा लिया जाएगा DSSSB और यूपीएससी के द्वारा, और एग्जाम होने के 30 दिन के अंदर अंदर रिजल्ट जारी कर दिया जाएगा। तो ये दोस्तों बड़ी अपडेट आ रही है निकल के DSSSB से जुड़ी हुई। जितनी जानकारी मुझे मिली मैंने आप तक पहुंचा दी है। इसके बाद नई अपडेट आएगी वो भी सबसे पहले शेयर करेंगे। उसके लिए कर ले चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो अच्छा लगा तो करें लाइक और शेयर। तो ठीक है, आज अभी के लिए इतना ही, फिर मिलते हैं किसी नए वीडियो के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।